सरदर्ध को सभी एक आम समस्या समझते हैं अक्सर लोग इसे हलके मिलेते हैं और अपने आप ही ठीक हो जाने के लिए छोड़ देते हैं अधिकांश लोग सरदर्ध से निपटने के लिए पैनकिलर्स का इस्तमाल करते हैं जो बिलकुल भी सही नहीं है लोग पेनकिलर्स के साइड एफेक्ट से अंज़ान होते हैं ये पेनकिलर्स आपकी सेहत के साथ खिलवार भी कर सकते हैं इसलिए हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ आसान और आयुरवेदिक नुस्खे जोने अपना कर आप आसानी से पासकते हैं सरदर्द से चुटकारा कई बार जादा शोरगुल वाली जगों पर होने से जादा तनाव लेने से या देर तक कंप्यूटर स्क्रीन पर काम करने की वज़ा से भी सिरदर्द होने लगता है ऐसे में साइड इफिक्ट रही पेंकिलर्स ना लेकर आप अपना सकते हैं कुछ बेहद आसान उपाए जो सरदर्द से निजवा दिलाने में काफी प्रभावी होते हैं सरदर्द से चुटकारा पाने के आसान नुस्खे नासिका चिदर में घी की कुछ बूंदे डाल देने से सरदर्द में आराम मिलता है आधा चम्मच चंदन पाउडर को पानी के साथ मिला कर पेस्ट बना ले इस पेस्ट को माथे पर लगाए और 20 मिनट तक रहने दे इससे सिरदर्द में रहत मिल जाएगी चोटी इलाइची को चबाने से भी सिरदर्द से रहत मिलती है गर्म पानी में एक चुटकी काला नमक मिला कर पीने से सिरदर्द से आराम मिलता है तगर एक वनस्पती ओश्टी है इसके तेल से मसाज कर सिरदर्द से रहत पा सकते हैं या फिर आप तगर की पत्तियों की चाय बनाकर भी भी सकते हैं। DB Life की रिपोर्ट